नमस्कार दोस्तों, आपको पता होगा 2013 में सरकार के द्वारा एक बहुत बड़ा डिसीजन लिया गया था, जिसके तहत हमारे देश की करीब दो तिहाई जो आबादी है, टू थर्ड जो पॉपुलेशन है, उसको सस्ते दाम पर जो फूड ग्रेन्स हैं वो उपलब्ध कराए जाने थे। तो 2013 के बाद से आपने देखा होगा अलग-अलग राज्यों में समय-समय पर यह जो पूरा फूड एक्ट है वो लागू होता रहा और आज के डेट में पूरे देश भर में यह लागू हो चुका है। लेकिन यहां पर NITI Aayog की एक रिपोर्ट आई है जिसके तहत जो फूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत जितने लोगों को अनाज दिया जाता है उसको कम करने की बात कही गई है। बेसिकली कवरेज कम करने की बात कही गई है, जिसके तहत बताया जा रहा है कि 47,000 करोड़ रुपीस यहां पर बचाए जा सकते हैं। यहां पर आप देख सकते हो NITI Aayog recommends curtailing coverage under food security law to save on subsidies. तो इसके बारे में डिटेल से जानेंगे कि फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंदर एग्जैक्टली है क्या क्या और यहां पर कब इस चीज को हम चेंज कर सकते हैं, NITI Aayog को यह रिपोर्ट लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। साथ में study iq लाया है आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी जो प्रिपरेशन है और ज्यादा मजबूत कर सकते हो। यहां पर आप देखोगे कई सारे फैसिलिटीज आपको देखने को मिलेंगे। 1300 से भी ज्यादा वीडियोस आपको हमारे UPSC study iq के कोर्स में मिलेगा। आप वेबसाइट पर भी इसको देख सकते हैं अगर आपको सुविधा है मोबाइल पर देखने की। ये सारी चीजें प्लस यहां पर डेली क्विज होता है, जितने भी ओवरऑल प्रिपरेशन वाली चीजें हैं वो आपको हमारे इस पर्टिकुलर कोर्स में मिल जाएगी। तो चलिए यहां पर सबसे पहले देखते हैं कि एग्जैक्टली हुआ क्या है। तो NITI Aayog ने रिसेंटली यहां पर एक डिस्कशन पेपर जारी किया है। इस डिस्कशन पेपर के तहत जो 2013 वाला नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट है इसके अंदर रिवीजन करने की बात कही गई है और इसके तहत मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि करीब 47,000 करोड़ से भी ज्यादा एनुअली यहां पर सरकार बचा सकती है। तो सबसे पहले यहां पर क्वेश्चन आता है आपके दिमाग में कि ये जो डिस्कशन पेपर है यहां पर लाने की आवश्यकता क्यों पड़ गई। तो देखिए यहां पर थोड़ा सा नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के बारे में जान लेते हैं तो आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो देख सकते हो आप कि यहां पर बताया जाता है कि एलिजिबल हाउस होल्ड्स को, जितने भी घर हैं हमारे देश भर के अंदर, अगर वो एलिजिबल हैं तो उनको 3 रुपए पर किलो पर राइस दिया जाएगा, 2 रुपए पर किलो पर व्हीट दिया जाएगा और 1 रुपए पर किलो पर कोर्स ग्रेन दिए जाएंगे। तो ये बेसिकली दिया जाता है टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन जो सिस्टम है हमारा उसके माध्यम से। और ये जो प्राइस पर दिया जाता है 3 रुपए, 2 रुपए, 1 रुपए, इसको हम कहते हैं सेंट्रल इशू प्राइस। तो यहां पर क्या हुआ है कि ये जो सेंट्रल इशू प्राइस है इसी को रिवीजन को लेकर यहां पर डिस्कशन हुई है पूरी तरह से। तो एक तो NITI Aayog ने यह बोला है कि हमें ये जो प्राइस है इसमें थोड़ा सा चेंज करने की आवश्यकता है। दूसरा यहां पर बोला गया है कि जो अपडेट करना है, जि-, जितने पॉपुलेशन कवर होता है, मैंने आपको बताया टू थर्ड मतलब 66% जो पॉपुलेशन है हमारे देश की, ये जो कवरेज है इसको हमें थोड़ा कम करने की आवश्यकता है। कितना कम करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन इसके साथ साथ NITI Aayog ने अपने डिस्कशन पेपर के अंदर यह भी कहा है कि जो आइडेंटिफिकेशन है कि किस व्यक्ति को यहां पर, कौन से फैमिली को हमें यह सुविधा देनी चाहिए, किसको नहीं दे, देनी चाहिए, इसको लेकर भी यहां पर डिस्कशन किया गया है। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ये जो 2013 का एक्ट है इसके अंदर अगर आप सेक्शन 3 देखोगे उसके अंदर लिखा हुआ है कि दो कैटेगरी के लोगों को ये जो सब्सिडी वाला फूड है वो दिया जाएगा। एक कैटेगरी है प्रायोरिटी हाउस होल्ड की और दूसरी कैटेगरी है जिसको कहा जाता है अंत्योदय अन्न योजना के अंदर जो फैमिलीज आती हैं। अगर जो फैमिलीज प्रायोरिटी हाउस होल्ड के अंदर आती हैं तो उसके अंदर बताया जाता है कि 5 केजी ऑफ फूड ग्रेन दिया जाएगा। अगर आपके फैमिली के अंदर सपोज 5 लोग हैं तो हर एक व्यक्ति को 5 किलो का यहां पर अनाज दिया जाता है, तो 5 इंटू फाइव ट्वेंटी फाइव किलो हर महीने आपके फैमिली को दिया जाएगा। अगर आपकी फैमिली अंत्योदय अन्न योजना में आती है तो यहां पर डायरेक्टली 35 किलो दिया जाएगा। डजंट मैटर आपके फैमिली में कितना मेंबर है, आपके फैमिली को 35 किलो पर मंथ जो अनाज है इस सब्सिडाइज रेट पर मैंने आपको जो बताया वो दिया जाएगा। लेकिन यहां पर एक और क्वेश्चन आता है कि ये जो प्राइस मैंने आपको बताया 3 रुपए, 2 रुपए, 1 रुपए, ये जो रिवीजन है प्राइस का ये कब किया जा सकता है, क्या एक्ट के अंदर लिखा हुआ है? जी हां, इस एक्ट के अंदर जो स्केड्यूल 1 है उसके अंदर लिखा है कि जब से ये एक्ट लागू होगा उसके 3 साल बाद से इस प्राइस में चेंज कर सकते हैं। तो आपको पता है, जैसे मैंने आपको बताया 2013 में ये लागू हो गया था, लेकिन अलग-अलग राज्यों में क-, किसी राज्य ने 2014 में अपनाया, किसी ने 2015 में अपनाया, लेकिन फाइनली सभी राज्यों ने अपना लिया था। तो आप देख सकते हो कि 2016, अगर हम 2013 का ये आंकड़ा लें, वहां से लेकर 3 साल ऑलरेडी हो चुके हैं 2016 तक, लेकिन उसके बाद से सरकार ने ये जो प्राइस है उसके अंदर कोई रिवीजन नहीं रखा है। 3 रुपए, 2 रुपए, 1 रुपए, वो तब से वैसा ही चलता आ रहा है। और अगर सरकार को इसमें रिवीजन करना है, चेंज करना है प्राइस में, अगर प्राइस को सपोज 3 रुपए से 4 रुपए करने हैं, 2 रुपए वाला 3 रुपए करना है, तो इसके लिए सिंपली उनको एक नोटिफिकेशन जारी करना होगा स्केड्यूल 1 के अंदर, और यहां पर यह लागू किया जा सकता है और पार्लियामेंट में इसको नोटिफाई कर देना होगा, बस इतना काफी है। इसके अलावा मैं आपको यह बता दूं कि जो इस बार का इकोनॉमिक सर्वे आया है 2020-21 का, इसके अंदर भी इसको लेकर जिक्र किया गया है और बोला गया है कि प्राइस के अंदर रिवीजन करना चाहिए हमें थोड़ा सा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि जो कवरेज है वो कितना होता है, मैंने आपको बता दिया 2/3 पॉपुलेशन कवर होती है इस सब्सिडी वाले फूड के अंदर। तो यहां पर मैं आपको बता दूं रूरल पॉपुलेशन अगर आप देखोगे तो 3/4 पॉपुलेशन मतलब 75% की जो हमारी रूरल आबादी है वो कवर की जाती है और अर्बन आबादी करीब 50% कवर की जाती है। तो एवरेज में आप कह सकते हो 2/3 पॉपुलेशन कवर होता है। और ये किस बेसिस पर होता है, तो जो लेटेस्ट सेंसस का डेटा है, तो 2011 का हमारा सेंसस का डेटा आपको पता है, उसके अकॉर्डिंग अगर आप देखोगे तो इक्यासी करोड़ पर्सन इसके अंदर कवर्ड होते हैं। इक्यासी करोड़ पॉपुलेशन हमारी जो है वो इस सब्सिडाइज फूड को प्राप्त करती है, उसका सुविधा लेती है। और यहां पर इसको डिवाइड कैसे किया जाता है, जो राज्य होते हैं, अब जरूरी थोड़ी है कि यूपी के अंदर 10 करोड़ लोगों को दिया जा रहा है तो मध्य प्रदेश में भी ऐसा ही होगा, तो अलग-अलग पॉपुलेशन के बेसिस पर। तो यहां पर मैं आपको बता दूं, एनएसएसओ का जो सर्वे किया गया था, हाउस होल्ड कंज्यूमर एक्सपेंडिचर सर्वे 2011-12, इसके बेसिस पर अलग-अलग यूनियन टेरिटरीज राज्यों के अंदर इसको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। लेकिन इसके अंदर भी क्या हुआ है, ऑब्वियस सी बात है 2011 में जो हमारी पॉपुलेशन होगी, सपोज 2011 के हिसाब से टू थर्ड पॉपुलेशन हमारी इक्यासी करोड़ को दिया जाता है, लेकिन अब तो हम 2020-21 में आ चुके हैं तो सेम पॉपुलेशन हमारा थोड़ी रहेगा। इसके लिए यहां पर क्या हुआ था कि कई सारे जो राज्य हैं उन्होंने यहां पर मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स को बोला था कि इसकी जो पॉपुलेशन की संख्या है आप उसको अपडेट करिए और हर साल इसको अपडेट करने की कोशिश करा करिए। इसी के लिए क्या हुआ कि मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स ने NITI Aayog को बोला कि जो मेथोडोलॉजी है हमें ऑल्टरनेटिव मेथोडोलॉजी लाने की जरूरत है। और इसी की वजह से आज जो हम बात कर रहे हैं इस वीडियो के अंदर डिस्कशन पेपर के बारे में, वो इसीलिए लाया गया है क्योंकि राज्यों ने अपील किया था और मिनिस्ट्री ऑफ कंज्यूमर अफेयर्स ने किसको बोल दिया, NITI Aayog को बोल दिया कि आप सुझाव दीजिए, और इसी के लिए ये सारे सुझाव लाए गए हैं। तो यहां पर NITI Aayog ने बेसिकली बोला क्या है, तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखिएगा, आपके exam में डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपको पूछा जा सकता है, इंटरव्यू में पूछा जा सकता है, जो बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी मैंने आपको क्या बताया, 75% रूरल आबादी और 50% अर्बन आबादी को इसका फायदा मिलता है। लेकिन NITI Aayog ने बोला है कि इसको हमें रिड्यूस करके 60-40 करना चाहिए। कहने का मतलब है 60% रूरल आबादी और 40% ही अर्बन पॉपुलेशन को देना चाहिए। मतलब कि 66% जो टोटल पॉपुलेशन है हमारी उसका, उससे घटाकर हमें कर देना चाहिए 50% पर। तो बेसिकली यहां पर जो कवरेज है उसको रिड्यूस करने की बात कही है। और अगर यहां पर इसका अगर हम अनुमान लगाएं, 2020 का अगर हम पॉपुलेशन प्रोजेक्शन के हिसाब से अगर अनुमान लगाएं तो अभी करीब इक्यासी करोड़ लोगों को इसका फायदा मिलता है, ये कम हो जाएगा 71 करोड़ तक। और इसीलिए क्योंकि कवरेज कम हो जा रहा है, सरकार का खर्च कम आएगा, इसीलिए यहां पर बताया जा रहा है कि करीब 47,000 करोड़ से भी ज्यादा, आप देख सकते हो 47,000 करोड़ से भी ज्यादा यहां पर इसका बेनिफिट मिल सकता है, मतलब सरकार बचा सकती है अगर ये इंप्लीमेंट हो गया तो। ऑल्दो मैं बता दूं कि कई सारे राज्यों के द्वारा ऑब्वियस सी बात है इसको अपोज किया जाएगा। ऑल्दो मैं आपको बता दूं कि ये डिस्कशन जो है सिर्फ NITI Aayog का नहीं है, NITI Aayog के साथ साथ जो फूड मिनिस्ट्री है, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर हैं, जो ministry of statistics and programme implementation के ऑफिसर्स हैं, सब इसके अंदर शामिल हुए थे। और सपोज बाय चांस मैं कहता हूं कि NITI Aayog ने जो सुझाव दिया है 60-40 करने का, अगर इसको नहीं अपनाया जाता है, इसको सेम रखा जाता है 75% रूरल और 50% अर्बन, तो इस केस में अगर हम 2020 के पॉपुलेशन के प्रोजेक्शन के हिसाब से देखें तो इसकी संख्या 81 करोड़ से बढ़कर 89 करोड़ हो जाएगी। इसका मतलब क्या हुआ, कवरेज बढ़ गया और यहां पर सरकार का खर्च ज्यादा आएगा, दैट इज 14,000 करोड़ सरकार को ज्यादा खर्च करना पड़ेगा, ऐसा इसके अंदर बताया गया है। तो ये पूरा वीडियो था दोस्तों जो कि रिसेंटली NITI Aayog का रिपोर्ट आया और बहुत ज्यादा चर्चा हो रही है इसके बारे में, और I am sure कि कई सारे जो राज्य होंगे वो इसको लेकर काफी विरोध करेंगे। आपका क्या सोचना है इसको लेकर, क्या सरकार को कवरेज कम करना चाहिए, ज्यादा करना चाहिए? ऑल्दो इकोनॉमिक सर्वे अगर आप देखोगे तो यहां पर बेसिकली टारगेटेड करने की बात कही गई है कि जिनका आवश्यकता है उन तक ही ये चीज पहुंचे। आपको क्या लगता है इसके बारे में, डू टेल मी। और जाने से पहले मैं आपके लिए एक क्वेश्चन लेकर आया हूं, यहां पर आपको बताना है कि इनमें से कौन से रीजन में आपको रिचेस्ट नेटिव वाइल्ड लाइफ देखने को मिलेगा पूरे विश्व की अगर हम बात करें तो। ध्यान से करिएगा इसको, इसका जो राइट आंसर है वो मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.